दोस्तों, सरलता ही मेरे चैनल की विशेषता है। मैं जो भी टॉपिक लेता हूँ उस टॉपिक को जितना सरल हो सकता है उतना सरल करके और पूरी तरह से एक्सप्लेन भी करता हूँ, जिससे कि सभी तरह के स्टूडेंट को आसानी से समझ में आ सके। तो यदि आप बेहद आसानी के साथ Tally Prime सॉफ्टवेयर में कार्य करना सीखना चाहते हैं, GST से रिलेटेड टॉपिक्स क्लियर करना चाहते हैं, तो यूट्यूब पर मेरे चैनल पर जाकर इनसे रिलेटेड जो भी वीडियोस अपलोड हैं उनको देखकर सीख सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, ज्ञान अर्जन कर सकते हैं। और आगे निरंतर मैं इन टॉपिक्स पर वीडियो अपलोड करता रहूंगा। उनका नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में अपनी कंपनी के अंतर्गत हमने जितने भी लेजर क्रिएट कर रखे हैं उन सारे के सारे लेजर्स को विद ग्रुप यानी ग्रुप सहित एक ही क्लिक पर एक ही स्क्रीन पर किस तरह से देखेंगे। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, गेटवे ऑफ Tally मुख्य मेन्यू है और यहां पर आपको लिखा हुआ मिलेगा चार्ट ऑफ अकाउंट। तो आपको क्या करना है, चार्ट ऑफ अकाउंट को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो आप आ जाएंगे दोस्तों यहां पर चार्ट ऑफ अकाउंट्स में, है ना। और यहां पर आने के बाद अकाउंटिंग मास्टर्स के अंतर्गत आपको यहां पर लेजर्स लिखा हुआ मिलेगा। आपको लेजर्स को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे ही दोस्तों मैंने लेजर्स को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया, हम आ गए दोस्तों इस जगह पर। और यहां पर जब आप देखेंगे तो यहां पर सबसे ऊपर आपको लिखा हुआ मिलेगा chart of account list of ledgers. इसके अंतर्गत आपने जितने भी लेजर क्रिएट कर रखे हैं वो सारे के सारे लेजर्स आपको मिलेंगे विथ ग्रुप, है ना। चलिए मैं देखता हूं। देखिए यहां पर सबसे पहले है करंट असेट्स। करंट असेट्स के अंतर्गत हम देखेंगे तो यहां पर बैंक अकाउंट एक ग्रुप होता है, है ना। तो बैंक अकाउंट ग्रुप के अंतर्गत मैंने दो लेजर क्रिएट कर रखे हैं, HDFC bank saving account और State Bank of India current account, ठीक है ना। इसके बाद देखिए यहां पर कैश इन हैंड जो ग्रुप है उसके अंतर्गत हमने कैश का लेजर यहां पर क्रिएट कर रखा है। तो ग्रुप के साथ साथ हमको लेजर भी मिल रहे हैं कि कौन से ग्रुप के अंतर्गत हमने कितने लेजर क्रिएट कर रखे हैं, एक ही स्थान पर हम देख पा रहे हैं। इसका देखिए लोन्स एंड एडवांस असेट्स के अंतर्गत हमने दो लेजर क्रिएट कर रखे हैं, वो लेजर हमको इस जगह पर शो हो रहे हैं। और सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंतर्गत हमने जितने भी लेजर क्रिएट कर रखे हैं सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंतर्गत, वो सारे के सारे लेजर हमको इस जगह पर शो हो रहे हैं। इसके अलावा टीसीएस का जो लेजर है वो मैंने यहाँ पर करंट असेट्स के अंतर्गत बनाया है, तो वो भी मुझे इस जगह पर शो हो रहा है ना। इसके साथ ही साथ दोस्तों जब हम यहाँ पर और नीचे जाएंगे तो इस जगह पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए हमको फिक्स असेट्स के अंतर्गत आपने जितने भी लेजर क्रिएट कर रखे होंगे वो यहाँ पर मिलेंगे। मैंने यहाँ पर लैपटॉप नेम से एक लेजर क्रिएट कर रखा है, वो मुझे इस जगह पर शो हो रहा है। इसके साथ ही साथ दोस्तों इस जगह पर देखेंगे तो यहाँ पर कैपिटल अकाउंट का एक लेजर मैंने क्रिएट कर रखा है कैपिटल अकाउंट ग्रुप के अंतर्गत, और इसके बाद ड्यूटीज एंड टैक्सेस ग्रुप के अंतर्गत मैंने सेस, सीजीएसटी, आईजीएसटी और एसजीएसटी के लेजर क्रिएट कर रखे हैं। सन्ड्री क्रेडिटर ग्रुप के अंतर्गत यानी जितने भी लेजर हमने क्रिएट कर रखे हैं वो लेजर भी हमको मिल रहे हैं और किस ग्रुप के अंडर हमने क्रिएट किए हैं वो भी हम यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो देखिए सन्ड्री क्रेडिटर ग्रुप के अंतर्गत मैंने जितने भी लेजर क्रिएट कर रखे हैं वो सारे के सारे लेजर हमको इस जगह पर शो हो रहे हैं। इसके अलावा बैंक ओडी अकाउंट के अंतर्गत आईडीबीआई बैंक अकाउंट का मैंने लेजर यहाँ पर क्रिएट किया है, तो वो मैंने बैंक ओडी अकाउंट के ग्रुप के अंडर में मैंने क्रिएट कर रखा है, वो मुझे इस जगह पर शो हो रहा है। सिक्योर लोन्स के अंतर्गत जो मैंने लेजर क्रिएट कर रखा है आईसीआईसीआई बैंक लोन अकाउंट, वो मुझे इस जगह पर शो हो रहा है। और इसके साथ ही साथ यहाँ पर हम देखेंगे, ठीक है ना, तो अनसिक्योर्ड लोन्स के अंतर्गत भी हमने दो लेजर क्रिएट कर रखे हैं, तो वो मुझे यहाँ पर, यानी ये दोनों लेजर जो मैंने क्रिएट कर रखे हैं किस ग्रुप के अंडर क्रिएट कर रखे हैं, तो वो ग्रुप भी हमको यहाँ पर मिल रहा है। यानी आपको यहाँ पर लेजर्स भी मिलेंगे, जितने भी लेजर आपने क्रिएट कर रखे हैं वो लेजर्स भी मिलेंगे, और किन किन ग्रुप्स के अंडर आपने क्रिएट कर रखे हैं वो भी हम यहाँ पर एक ही स्क्रीन पर, एक ही क्लिक पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा सस्पेंस अकाउंट के अंतर्गत हमने टू बी कंफर्म का लेजर क्रिएट किया है, वो मुझे इस जगह पर दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर आएँगे नीचे तो देखिए इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ग्रुप के अंतर्गत, यानी ये एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस के अंतर्गत इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस एक ग्रुप होता है Tally Prime सॉफ्टवेयर के अंतर्गत, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंतर्गत हमने जो लेजर क्रिएट कर रखे हैं वो लेजर हमको यहाँ पर मिल रहे हैं। और परचेज और परचेज रिटर्न का लेजर हमने परचेज अकाउंट ग्रुप के अंदर क्रिएट कर रखा है, तो वो हमको इस जगह पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा और नीचे आएँगे तो देखिए यहाँ पर हमको इनडायरेक्ट इनकम्स ग्रुप के अंतर्गत हमने जो लेजर क्रिएट कर रखे हैं वो लेजर हमको इस जगह पर शो हो रहे हैं। और सेल्स अकाउंट ग्रुप के अंतर्गत हमने सेल्स और सेल्स रिटर्न का लेजर क्रिएट कर रखा है, वो हमको इस जगह पर शो हो रहा है। यानी एक ही क्लिक पर, एक ही स्क्रीन पर हमको सारे के सारे लेजर मिल रहे हैं। और ना केवल लेजर हमको मिल रहे हैं कि हमने कौन-कौन से लेजर क्रिएट किए हैं, बल्कि उन लेजर्स को हमने किन-किन ग्रुप के अंडर में क्रिएट किया है वो भी हमको यहाँ पर मिल रहा है। जैसे कि देखिए मैं आपको एक यहाँ पर ओपन करके भी दिखा देता हूँ। जैसे देखिए करंट एसेट्स के अंतर्गत बैंक अकाउंट के अंतर्गत के अंतर्गत हमने यहाँ पर State Bank of India current account का लेजर क्रिएट किया, तो आप यहाँ से उसको जो भी लेजर आपको देखना है उस लेजर को सिलेक्ट करके एंटर भी एंटर प्रेस करेंगे तो आप उस लेजर को डिस्प्ले भी कर पाएँगे और मॉडिफाई भी कर पाएँगे। अब देखिए यहाँ पर बैंक अकाउंट ग्रुप के अंतर्गत State Bank of India current account का मैंने लेजर यहाँ पर सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया, तो ये देखिए State Bank of India current account का जो लेजर मैंने क्रिएट किया था मैं यहाँ पर उसको देख भी पा रहा हूँ। और इसके अलावा मैं यहाँ पर किसी भी फील्ड में जाकर इसको मॉडिफाई भी कर सकता हूँ, यानी यहाँ से सुधार भी कर सकता हूँ और सुधार करने के बाद मैं इसको एक्सेप्ट भी कर सकता हूँ, है ना। इस तरह से कोई सा भी लेजर हम देख लेंगे यहाँ पर, जैसे कि सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंतर्गत है तो यहाँ पर देखिए दीपक ट्रेडर्स का लेजर मैंने क्रिएट किया है, तो उसको सिलेक्ट करके जब मैंने एंटर प्रेस किया तो किस तरह से मैंने दीपक ट्रेडर्स का लेजर यहाँ पर क्रिएट किया है तो वो मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप जब भी आपको जरूरत पड़े, है ना, तो आप देखना चाहें Tally Prime सॉफ्टवेयर के अंतर्गत कि आपने कितने लेजर क्रिएट किए हैं, तो सारे के सारे लेजर आपको यहाँ पर मिल जाएँगे। किन किन ग्रुप्स के अंडर में आपने क्रिएट किया है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएँगे। और किसी भी लेजर को आपको देखना है या उसमें मॉडिफाई करना है तो उस लेजर को यहाँ से सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कीजिए, तो आप उसको देख भी पाएँगे और मॉडिफाई भी कर पाएँगे। तो दोस्तों मैं समझता हूँ आज का टॉपिक आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।